नमस्कार साथियों, डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। कुछ दिन पहले देखी एक फिल्म का एक संवाद भीतर तक गुदगुदा गया विराम। नायिका के चले जाने के बाद नायक कहता है, मोहब्बत थी इसलिए जाने दिया, जिद होती तो बाहों में होती। इस संवाद के जरिए प्रेम में स्त्री के स्थान को कितनी सरलता से एक वाक्य में समझा दिया गया विराम। मगर फिल्म का सिर्फ यही पहलू नहीं था विराम। एक स्वतंत्र ख्याल वाली अपने पैरों पर खड़ी लड़की का बलात्कार होता है और न्यायालय में सवालों के बहाने उसका चरित्र हनन किया जाता है। यहाँ हमें अपराधियों से पीड़ित महिला की त्रासदी के बरकस कानून के व्यवहार की विडंबना दिखाई देती है विराम। दरअसल बलात्कार की विभीषिका स्त्री को जीते जी तो नहीं ही जीने देती है, मरने के बाद भी सामाजिक रूप से उसे सुकून नहीं मिल पाता है विराम। अक्सर हमने बलात्कार की घटना को स्त्री के चरित्र और व्यक्तित्व से जोड़ते हुए देखा सुना है और चुप रह गए हैं पैरा। हाल ही में नब्बे वर्षीय एक महिला के साथ दरिंदगी की इंतहा तक बलात्कार की घटना सामने आई विराम। लिफ्ट देने के बहाने उम्र के आखिरी पड़ाव पर पहुंची इस महिला को एक ऐसा जख्म मिला जिसने शायद उनकी जिंदगी भर की खुशी, जिजीविषा और कर्मठता पर ग्रहण लगा दिया होगा विराम। इस वारदात को हम और आप किस तरह देखेंगे? इसी साल जनवरी में राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक देश में एक दिन में जहां हत्या की 80 घटनाएं हो रही है, वहीं बलात्कार के इक्यानवे वारदात हो रहे हैं विराम। मगर आज हम आंकड़ों के खेल में नहीं फंसते हैं विराम। एक सच्चाई यह भी है कि आज भी पारिवारिक सामाजिक भीरुता और कुंद सोच अधिकतर मामलों की शिकायत दर्ज नहीं होने देती विराम। पूर्णबंदी के दौरान भी स्त्री के खिलाफ यौन हिंसा और बलात्कार की ऐसी घटनाएं सामने आई है जो सोचने पर विवश कर रही हैं कि आखिर लड़कियां किस उम्र में और स्थान पर सुरक्षित हैं। पैरा यह हालत निर्भया के दोषियों को फांसी देने के बाद की है विराम। अर्थ स्पष्ट है कि कठोर दंड विधान भी बलात्कार जैसे अपराध पर रोक नहीं लगा पा रहा विराम। बात सिर्फ अनजानों द्वारा शारीरिक शोषण की होती तो भी बचाव के इंतजाम की बात की जा सकती थी विराम। मगर अपने घर के दरिंदों से एक बच्ची, लड़की या महिला कैसे बचे। तमिलनाडु में शराब के नशे में एक अशिक्षित और मजदूर पिता तीन महीने तक अपनी नाबालिग बेटी का बलात्कार करता रहा विराम। बात तब खुल करके सामने आई जब लड़की के पेट में दर्द हुआ और वह अस्पताल गई विराम। बच्ची अपने ही पिता द्वारा गर्भवती थी विराम। लड़की की त्रासदी का अंत यही नहीं था विराम। वह बच्ची तिरसठ वर्षीय अपने रिश्तेदार के भी शोषण की शिकार हो रही थी विराम पैरा। लेकिन इस अपराध में डूबने के लिए किसी के सामाजिक पिछड़ेपन या अशिक्षा को ही जिम्मेदार नहीं माना जा सकता विराम। मध्य प्रदेश में शिक्षा विभाग से सेवानिवृत्त और उच्च शिक्षित अफसर ने अपनी ही बेटी का दो बार बलात्कार सिर्फ इसलिए किया कि वह किसी के साथ प्रेम में थी विराम। रिश्ते की मर्यादा को तार तार करती इस आपराधिक घटना में पीड़िता की मां भी सहभागी थी विराम। मां ने यह कहते हुए बेटी को समझाया कि ऐसा करने से शादी के बाद उसकी पीड़ा कम होगी विराम। पीड़िता की बड़ी बहन ने पुलिस में शिकायत दर्ज करा कर उसे बचाया विराम। छानबीन में पता चला कि दोषी पिता ऐसा प्रयास अपनी बाकी दो बेटियों के साथ भी कर चुका था विराम पैरा। कैसी विडंबना है कि हमने बेटियों के लिए कोई भी सुरक्षित स्थान नहीं छोड़ा विराम। हरियाणा में हाल में ही पुलिस हिरासत में दो लड़कियों के साथ पुलिसकर्मियों द्वारा कई दिनों तक सामूहिक बलात्कार के मामले ने स्त्री के लिए हर सुरक्षित कहे जाने वाले घेरे पर सवाल उठा दिया विराम। ऐसे मामले अगर परिवार के भीतर घटे तो आमतौर पर प्रतिष्ठा के नाम पर दबा दिया जाता है और अगर ये घर से बाहर घटे तो लड़की के चरित्र पर उंगली उठाई जाती है विराम। सवाल है कि जो समाज और देश कोख में भी बेटियों की हिफाजत नहीं कर पाता, वह घर और सड़क पर क्या ही करेगा पैरा। अक्सर उन्मुक्त सोच को लेकर स्त्री को कटघरे में खड़ा किया जाता है विराम। मगर ऐसे बीसियों उदाहरण आम होते हैं जो बार बार चीख कर कहते हैं कि बदलाव की ज़रूरत पुरुषवादी सोच में है विराम। जिस सोच ने पुरुष को अमानवीय और कई स्थितियों में स्त्री के खिलाफ अपराधी बना दिया है और स्त्री को इस व्यवस्था की पीड़ित विराम। स्त्री को देह से आगे मनुष्य समझने की ज़रूरत है विराम। सदियों से चली आ रही मानसिकता को बदलने में शायद कई सदी लग जाएं विराम। लेकिन यह तब मुमकिन है जब बदलाव की मंजिल की ओर कदम लगातार बढ़े विराम। स्त्री विमर्श के कितने ही ज़रूरी संवाद इन सब की वजह से प्रभावित होते हैं विराम। स्त्री स्वास्थ्य, शिक्षा, कैरियर पर विमर्श और जन आंदोलन की ज़रूरत है, लेकिन स्त्री पहले इस डर से तो उबरे, तब तो अपने उत्थान के बारे में सोचे। फिलहाल सच यह है कि स्त्री एक ऐसे सुबह की तलाश में सारा जीवन निकाल देती है जिस सुबह वह वास्तव में निर्भय होकर उठे और जिए विराम। धन्यवाद साथियों।